नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Twitter की दो ऐसी सीक्रेट settings के बारे में बताने वाला हूं जिनके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं और ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल और ज़रूरी settings है जिन्हें आपको अपने Twitter अकाउंट पर इनेबल ज़रूर करनी चाहिए। तो कौन सी है दोस्तों Twitter की ये दो सीक्रेट settings, चलिए अब इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले टॉप लेफ्ट साइड में अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से कुछ ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप ये ऑप्शन देख सकते हैं settings एंड प्राइवेसी। आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आप Twitter की सेटिंग पेज में पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आपको Twitter अकाउंट से रिलेटेड अलग-अलग settings मिल जाएंगी। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको अकाउंट के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपके अकाउंट की पर्सनल डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप सिक्योरिटी का ये ऑप्शन देख सकते हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपके सामने दो ऑप्शंस आएंगे। तो फ्रेंड्स, इन दोनों ही ऑप्शंस को इनेबल करके आप अपने Twitter अकाउंट को more safer and more secure बना सकते हैं और उसे हैक होने से बचा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको first option two factor authentication को इनेबल करने के लिए इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपके सामने कुछ और ऑप्शंस आएंगे। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप फर्स्ट ऑप्शन टेक्स्ट मैसेज को सेलेक्ट करके टू स्टेप वेरिफिकेशन कोड अपने मोबाइल पर मंगवा सकते हैं या फिर ऑथेंटिकेशन ऐप को सिलेक्ट करके अपने मोबाइल में किसी ऐप को ऑथराइजेशन दे सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर टेक्स्ट मैसेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको भी टेक्स्ट मैसेज ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने पासवर्ड एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आपको अपने Twitter पासवर्ड को एंटर करना है और उसके बाद वेरीफाई बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों नेक्स्ट इंटरफेस में आपके सामने आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर कोड भेजने के लिए कहा जाएगा। तो यहाँ पर आपको सेंड कोड के इस बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में कोड एंटर करने का ऑप्शन आएगा और साथ ही आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड भी भेजा जाएगा जिसे आपको यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद नेक्स्ट के इस बटन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से आपके Twitter अकाउंट पर टू स्टेप ऑथेंटिकेशन इनेबल हो जाएगा। अब जब भी आप अपना Twitter अकाउंट लॉगिन करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक कोड भेजा जाएगा जिसे आपको एंटर करना है, तभी जाकर आप अपने Twitter अकाउंट में लॉगिन कर पाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप इस तरह से अपना बैकअप कोड देख सकते हैं जो ऑथेंटिकेशन कोड रिसीव ना होने की कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं और अपने Twitter अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। इसे आप किसी क्लाउड स्टोर या फिर किसी नोटपैड पर सेव करके रख लीजिए। फाइनली यहाँ पर आपको गॉट it के इस बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप बैकअप कोड का ये ऑप्शन देख सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपना बैकअप कोड यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। और अगर आपको अपना बैकअप कोड चेंज करना है तो जनरेट न्यू बैकअप कोड के इस ऑप्शन पर क्लिक करके इस तरह से आप अपना बैकअप कोड चेंज भी कर सकते हैं।
बैकअप कोड के नीचे दोस्तों टेम्परेरी पासवर्ड का ये ऑप्शन आप देख सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपने Twitter अकाउंट का टेम्परेरी पासवर्ड देख सकते हैं और जनरेट ए न्यू पासवर्ड के इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप उसे चेंज भी कर सकते हैं। टेम्परेरी पासवर्ड Twitter के थ्रू अदर वेबसाइट या फिर थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस में लॉगिन करने के लिए यूज़ होता है और एक घंटे के अंदर ही ये पासवर्ड एक्सपायर हो जाता है। तो दोस्तों सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए काफ़ी यूज़फुल ट्रिक है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने Twitter अकाउंट पर टू स्टेप ऑथेंटिकेशन सेटअप कर सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है पासवर्ड रीसेट प्रोटेक्शन। तो गाइज आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से एक पॉपअप आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने Twitter अकाउंट का पासवर्ड एंटर करना है और फिर इसे ओके कर देना है। इसके बाद इस ऑप्शन के चेक बॉक्स में टिक लग जाएगा और ये ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा। अब जब भी आप अपना Twitter पासवर्ड चेंज करेंगे तो आपको ईमेल या फिर आपके मोबाइल नंबर पर इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिसे आप कंफर्म करेंगे तभी आपका पासवर्ड चेंज होगा, अदरवाइज़ नहीं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने Twitter अकाउंट पर इन दोनों ही settings को इनेबल करके अपने Twitter अकाउंट की सिक्योरिटी को और भी स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं और उसे हैक होने से बचा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।